हाय एवरीवन, अब हम लोग बात करने वाले हैं React Native के अंदर Status Bar के बारे में। अब पहला क्वेश्चन ये हो सकता है कि Status Bar होता क्या है, इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। बाद में इसकी स्टाइल वगैरह कैसे अपडेट कर सकते हैं, इसको Hide and Show कैसे कर सकते हैं, नॉर्मल प्रॉपर्टीज चेंज करके बताऊंगा पहले, और उसके बाद में बटन के प्रेस के ऊपर कैसे इसको Hide and Show, कैसे इसका स्टाइल चेंज कर सकते हैं, ये भी आपको बताऊंगा। और लास्ट में कुछ Interview Question भी डिस्कस करने वाले हैं। सो पहले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं, Status Bar होता है कि ये आपको हमारा एमुलेटर दिख रहा है ना, टॉप के ऊपर सबसे ऊपर आपको एक ब्लैक ग्रे कलर की पट्टी दिख रही होगी, इसको हम लोग बोलते हैं Status Bar, जहाँ पे आपको टाइम, कुछ आइकन्स, यहाँ पे वाईफाई और बैटरी वगैरह के सिंबल वगैरह दिख रहे हैं ना, आइकन्स वगैरह दिख रहे हैं, इस एरिया को बोला जाता है Status Bar. और ये इंपॉर्टेंट क्यों है, इसकी स्टाइल हमें क्यों करनी पड़ती है। अब देखो यहाँ पे आपको ब्लैक सा कलर दिख रहा है और मान लो आपकी एप्लीकेशन है यहाँ पे ग्रीन कलर की, रेड कलर की, कुछ अलग ही चटक सा कलर है, तो ये आपको बीच में ऐसा लगेगा यार कुछ अलग सा ही दिख रहा है, पूरी स्क्रीन एक कलर की दिख रही है और यहाँ पे जो एक एरिया है वो अलग दिख रहा है। तो जब भी हम लोग कोई एप्लीकेशन का डिजाइन करते हैं तो बहुत ज्यादा चांसेस होते हैं कि हमें Status Bar का कलर वगैरह भी चेंज करना पड़ता है। इसीलिए iOS and Android दोनों ऑपरेटिंग सिस्टम में ये फीचर देते हैं कि हम लोग iOS को इसको हाइड भी कर सकते हैं Status Bar को, और इसका स्टाइल वगैरह, कलर कॉन्ट्रास्ट वगैरह भी चेंज कर सकते हैं। सो स्टार्ट कर लेते हैं अब सेकंड पॉइंट के साथ में, और Status Bar नॉर्मल यूज करते हैं, इसके बाद में इसका स्टाइल वगैरह ऐड करते हैं। ये हमारा कोड एडिटर है जिसके अंदर हम लोग हमारा कोड करने वाले हैं। इसको थोड़ा सा साइड में प्लेस कर देता हूँ ताकि दोनों कोड एडिटर एंड एमुलेटर एक ही स्क्रीन में दिखें। साइड यहाँ पे भी हाइड कर देता हूँ एक्सप्लोर को। सो, सबसे पहले मैं यहाँ पे क्या करूँगा, जो हमारा Status Bar होता है उसको इंपोर्ट करता हूँ। Status Bar इस तरीके से इंपोर्ट करेंगे और इसको आप यहाँ पे यूज कर सकते हो, ठीक है। एक चीज मैं आपको और बता देता हूँ, iOS के अंदर भी Status Bar होता है जैसे मैंने आपको बता दिया अभी, बट उसके अंदर ना थोड़ा सा स्टाइल चेंज करने के लिए थोड़ा सा अलग कोड करना पड़ता है, बहुत एग्जैक्टली अलग कोड नहीं करना पड़ता, थोड़ा सा अलग करना पड़ता है। सो, अभी मेरे पास विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम है, एक video मैं मैक ओएस के अंदर बना दूंगा ताकि आपको मैं ये दिखा पाऊँ कि जो iOS वाला सिमुलेटर होता है इसके ऊपर आप Status Bar कैसे चेंज कर सकते हो, राइट। जल्दी ही बना दूंगा, अभी के लिए एंड्रॉइड वाला ही मैं पार्ट दिखा पाऊंगा आपको, ठीक है। सो Status Bar इस तरीके से हम लोग इसको सिंपली यूज कर सकते हैं। इवन आपको ब्रैकेट्स वगैरह अलग से क्लोज करने की जरूरत नहीं है, सेल्फ क्लोजिंग ब्रैकेट्स भी यूज कर सकते हो और इसको कोई रैपर वगैरह बनाने की जरूरत नहीं है, जस्ट यहाँ पे सिंपल व्यू के अंदर इस तरीके से आप इसको यूज कर सकते हो। इसके अंदर कुछ प्रॉपर्टीज हम लोग देख लेते हैं। सबसे पहले मान लो आप इसका सिंपली एक बैकग्राउंड कलर चेंज करना चाहते हो, राइट। सो यहाँ पे आप लिख दो बैकग्राउंड कलर और कोई भी कलर जो आप ऐड करना चाहते हो। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे ऐड कर देता हूँ रेड। जैसे मैंने रेड करा तो ये रेड कलर का हो गया। अब मैं इसमें कर देता हूँ ऑरेंज, तो ये ऑरेंज कलर का हो जाएगा। जो भी आप कलर पुट करना चाहो इसके अंदर कलर पुट कर सकते हो, बहुत ही सिंपल होता है। अच्छा, उसके बाद लेट से इसके अंदर आप जो इसका स्टाइल है ना ये चेंज करना चाहते हो, ठीक है। एक इसकी एक अलग से प्रॉपर्टी होती है जिसको हम लोग बोलते हैं बार स्टाइल। सो मैं यहाँ पे सिंपली लिखता हूँ अच्छा यहाँ पे हमें कोमा देने की ज़रूरत नहीं है, बार स्टाइल। इसके अंदर दो तीन प्रॉपर्टीज होती हैं, आप इसके अंदर डार्क कंटेंट ऐड कर सकते हो, लाइट कंटेंट ऐड कर सकते हो। सो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, डार्क कंटेंट ऐड कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो डार्क, लाइट एंड डिफॉल्ट। तो मैं यहाँ पे इसका डार्क कंटेंट ऐड करता हूँ। सो आप देख सकते हो जो कलर्स है ना इसके सारे के सारे ब्लैक कलर के हो गए हैं, ठीक है। अब मैं यहाँ पे अगर सेम इसी तरीके से आप चाहते हो लाइट का, तो मैं यहाँ पे कर देता हूँ। सो जैसे आप लाइट करोगे तो इसका जो कलर्स हैं वो लाइट हो जाएंगे। डिफ़ॉल्ट यानी कि जो भी डिफ़ॉल्ट चल रहा है आपकी एप्लीकेशन के अंदर, लाइट है या फिर डार्क है, वो चल जाएगा, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे तीन ही ऑप्शन है, डिफ़ॉल्ट करोगे जो बाय डिफ़ॉल्ट होगा फिर वही चलेगा, बाय डिफ़ॉल्ट लाइट ही है हमारे इस एमुलेटर के अंदर, ठीक है। अब आप चाहते हो कि यार इसको थोड़ा सा, मैं कोमा क्यों लगा दे रहा हूँ यार, अब आप चाहते हो कि हम लोग इसको हाइड ही करना चाहते हैं, हम इसको देखना ही नहीं चाहते, तो वो भी ऑप्शन है आपके पास। सिंपली यहाँ पे लिख दो हाइड और इसके अंदर आपको बुलियन प्रॉपर्टी देनी है ट्रू या फिर फॉल्स। अगर ट्रू दोगे तो ये हाइड हो जाएगा, जैसे मैं आपको देता हूँ। अभी देखो पूरा का पूरा ऊपर से अब जो Status Bar है यही गायब हो गया, पूरा का पूरा एरिया आपके एप्लीकेशन का है, ठीक है। ये भी आप कर सकते हो। अगर इसकी वैल्यू फॉल्स रहेगी तो बेसिकली ये दिखता रहेगा आपको, ठीक है, हिडन नहीं होगा। ऑलराइट, सो ये तीन चार प्रॉपर्टीज हैं। अब क्या करते हैं, हमने बेसिक प्रॉपर्टीज देख ली, अब स्टेटस के स्टेट के हिसाब से आप इनको चेंज करना चाहते हो तो वो कैसे कर सकते हैं वो भी हम लोग देख लेते हैं, राइट। सो मैं सबसे पहले क्या करता हूँ, कुछ स्टाइल दे देता हूँ मैं यहाँ पे, ठीक है। इसको स्टाइल दे दूंगा, स्टाइल्स डॉट कंटेनर करके ले लें इसका नाम, यहाँ पे इसकी स्टाइल कर देंगे और साथ के साथ में तो बटन भी ले लेता हूँ, ठीक है। सबसे पहले मैंने एक बटन लिया, ऊपर से इसको इसको इंपोर्ट भी करना, अगर बाय डिफॉल्ट इंपोर्ट ना हो तो, वैसे बहुत बार अपने आप ही हो जाता है। टाइटल कर देता हूँ हाइड, हाइड जो टॉगल कर देता हूँ, टॉगल Status Bar, ऑलराइट। अच्छा, उसके बाद में एक बटन और ले लेते हैं हम लोग यहाँ पे, आप इस पे कर सकते हो लेट्स से अपडेट स्टाइल और समथिंग, जो भी आपको ठीक लगे वो आप कर सकते हो। अब हम लोग क्या करते हैं ना, इसको जो बट, जो ये बटन है हमारे, थोड़ा सा इनको सेंटर में लाने की कोशिश कर लेते हैं। सो सिंपली लिखता हूँ मैं यहाँ पे कंटेनर और फ्लेक्स वन, उसके बाद में आप कर सकते हो let's say justified content centre, तो सेंटर में आ जाएंगे या दोनों सेंटर में आ गए। इनके बीच में थोड़ा सा आप स्पेस वगैरह देना चाहते हो तो आप चाहो तो इनमें थोड़ी व्यू वगैरह लगा के मार्जिन पैडिंग ऐड कर सकते हो, बट दैट्स ओके ना, अभी के लिए हमारे पास दोनों बटन दिख रहे हैं, ठीक है वो। अच्छा, तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, एक स्टेट लेता हूँ और यहाँ पे करता हूँ कॉन्स्ट और यहाँ पे करता हूँ let's say height and set height, और बाय डिफॉल्ट इसकी वैल्यू रखता हूँ मैं यूज स्टेट के साथ में स्टेट यूज कर रहे हैं ना फॉल्स, यानी कि बाय डिफॉल्ट ये हाइड नहीं होगा। सो मैं यहाँ पे कर देता हूँ हाइड, तो बाय डिफॉल्ट हाइड नहीं हो रहा, और अगर इसकी वैल्यू होती ट्रू तो क्या होता ये हाइड हो जाता, जैसे कि अब हो गया, ठीक है। सो बाय डिफॉल्ट मैं इसकी वैल्यू वो रखता हूँ। अब इसको टॉगल करने के लिए मैं यहाँ पे ऑन प्रेस इवेंट देता हूँ। ऑन प्रेस के ऊपर हम लोग क्या बोलेंगे कि भाई जो आपका सेट हाइड है ना, इसको आप चेंज करो, उल्टा कर दो जो भी हाइड का है। अगर हाइड के अंदर ट्रू है तो फॉल्स है, फॉल्स कर दो, फॉल्स है तो ट्रू कर दो। अभी टॉगल होगा, देखो प्रेस करूंगा हाइड हो गया, प्रेस करूंगा शो हो गया, प्रेस करूंगा हाइड हो गया, प्रेस करूंगा शो हो गया। इंटरेस्टिंग है ना। सेम इसी तरीके से हम लोग यहाँ पे एक और कॉन्स्ट ले लेते हैं और इसके अंदर सिंपली लिखते हैं लेट से बार स्टाइल, ये दे देते हैं। यहाँ पे कर देता हूँ सेट बार स्टाइल, और यहाँ पे हम लोग ले सकते हैं लेट से यूज स्टेट, और बाय डिफॉल्ट कर देते हैं यहाँ पे डिफॉल्ट, यानी कि जो भी डिफॉल्ट है आपका वो चलता रहे, हमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। सो अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, इसलिए प्रॉपर्टी को ऐड कर सकता हूँ जेएसएक्स लगा के इस तरीके से, ठीक है, और ये चलती रहेगी। अगर मैं यहाँ पे कर देता हूँ लेट से आ, क्या होता है वो डार्क कंटेंट, डार्क, ठीक है। सो अब देख सकते हो बाय डिफॉल्ट ब्लैक हो गया। सो हम लोग ये डार्क कंटेंट करेंगे, बट किसके ऊपर करेंगे, ऑन प्रेस के ऊपर, जैसा हम लोगों ने यहाँ पे चेंज करा ना सेट, इस तरीके से यहाँ पे करेंगे ऑन प्रेस। ऑन प्रेस के ऊपर एक हमने लिया एरो फंक्शन और यहाँ पे लिखेंगे सेट बार स्टाइल, और इसके अंदर हम लोग यहाँ पे डालेंगे लेट से डार्क, ठीक है जी, ये हम लोगों ने डाल दिया इसके अंदर। और बाय डिफॉल्ट क्या रहेगा, डिफॉल्ट, या लाइट रखें बाय डिफॉल्ट, ठीक है, बाय डिफॉल्ट बट लाइट ही है तो ठीक है, डिफॉल्ट ही चल चलने देते हैं, ठीक है। So right, so by default light है, जैसे मैं अपडेट करूंगा सो ये डार्क हो जाएगा। बाद में अपोजिट नहीं होगा बिकॉज हमने इसको टोगल नहीं बनाया, टोगल हमने इस वाले ऊपर वाले पार्ट का बना रखा है, ठीक है। सो, आप इसको अगर टोगल बनाना चाहते हो तो आपको इफ इफ एंड एल्स लगानी पड़ेगी, बिकॉज यहाँ पे हमारे पास ट्रू एंड फॉल्स वैल्यू नहीं। अगर ट्रू एंड फॉल्स वैल्यू होती तो इस तरीके से हम लोग इसको यूज कर सकते थे। एनीवेज, सो अब हम लोगों ने इस पार्ट के अंदर क्या क्या देख लिया कि इसको कंप्लीटली हाइड कैसे कर सकते हैं, बैकग्राउंड कलर चेंज कैसे कर सकते हैं। लेट से मैं यहाँ पे भी कर देता हूँ ब्लू कर देता हूँ। सो आपका यहाँ पे यहाँ पे पूरी स्क्रीन ब्लू हो गई, ठीक है। So background colour, bar style, bar bar style के अंदर कुछ और प्रॉपर्टीज भी होती हैं, वो भी आप चेक कर सकते हो स्टाइल के अंदर, और हिडन हम कैसे कर सकते हैं ये हम लोगों ने देख लिया। सो काफ़ी सारी चीज़ें देख ली। नेक्स्ट पार्ट के अंदर मैं आपको ये बताऊंगा कि ये सारी की सारी चीज़ें आप आईओएस वाली एप्लीकेशन के अंदर कैसे कर सकते हो, right. So thank you so much. और आपको ये भी मैं एक video के अंदर जल्दी बताऊंगा कि अगर आपको कभी कंडीशनल कोड लगाना पड़ जाए कि आईओएस में थोड़ा अलग तरीके से दिखाना है, एंड्रॉइड के अंदर थोड़ा अलग तरीके से दिखाना है, तो वो कैसे कर सकते हो। So thank you so much for watching this video. और मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि प्लीज़ video को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो एंड कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक दो। और ये मेरा पेटीएम का डोनेशन नंबर है। Thank you guys, thank you so much.